दोस्तों विंटर का सीजन स्टार्ट हो गया और इस सीजन में हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है गर्म पानी की, चाहे वो बाथरूम में नहाने के लिए हो और चाहे किचन में लेडीज़ के यूज़ करने के लिए हो। और दोस्तों उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ती है एक अच्छे गीज़र की। तो दोस्तों अगर आप गीज़र खरीदने की सोच रहे हैं तो आपको ये सेवन पॉइंट समझना बहुत ज़रूरी है, जो कि मैं इस वीडियो में अभी आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, लेकिन प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मेरा नाम है santosh और आप देख रहे हैं khoji santosh। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ geyser buying guide का first tips, types of geyser. दोस्तों गीज़र कितने प्रकार के होते हैं? दोस्तों नॉर्मली गीज़र तीन प्रकार के होते हैं, इलेक्ट्रिक गीज़र, गैस गीज़र और सोलर गीज़र। इलेक्ट्रिक गीज़र में दोस्तों दो प्रकार के गीज़र आते हैं, एक Instant geyser, एक storage geyser. दोस्तों इस पॉइंट को हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। अभी हम बात कर लेते हैं गैस गीज़र की। दोस्तों गैस गीज़र एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, एक ऐसा गीज़र होता है जो कि एलपीजी गैस से चलता है, जिसमें कि एक रिजर्व गैस सिलेंडर होता है और पाइपलाइन के द्वारा उस गैस गीज़र में कनेक्टेड रहता है और स्पार्क करके वो गीज़र चलता है और आपको इंस्टेंटली गर्म पानी मिलता है। ये गीज़र काफ़ी अच्छे होते हैं, इजी टू मेंटेनेंस होते हैं और बिल्कुल कम खर्चे के वाले होते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम होती है, क्योंकि अगर आप गैस गीज़र अगर लगवाने की सोच रहे हैं तो आपको रिजर्व में हमेशा एक एलपीजी सिलेंडर रखना पड़ेगा। दोस्तों बात करते हैं सोलर गीज़र की। तो दोस्तों सोलर गीज़र नॉर्मली हमारे घर में इस्तेमाल नहीं होता है, लेकिन इंफॉर्मेशन के लिए मैंने आपको ये चीज़ बता दिया है। दोस्तों अब हम जानते हैं दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंपॉर्टेंट टिप्स। दोस्तों वो है यूजेस। जो आप गीज़र खरीदने की सोच रहे हैं उसका यूज़ आप कहाँ पे करने हैं, यानी कि उसको कहाँ लगाने वाले हैं, घर में या दुकान के लिए। दोस्तों अगर आप दुकान के लिए गीज़र बाय करने की सोच रहे हैं तो वहाँ पे आप इलेक्ट्रिक वाले Instant geyser ही बाय करें, क्योंकि अगर आपके सलून या फिर आपके ब्यूटी पार्लर में अगर आप गीज़र लगाते हैं तो वहाँ पे वो आसानी से फिट हो जाता है, इजी टू मेंटेनेंस होता है, उसमें इंस्टॉलेशन का एक परसेंट झंझट नहीं है, जहां जाकर उसको बस टाइप से फिक्स करना है और इंस्टेंटली गर्म पानी आपको मिल जाता है। तो अगर आपके दुकान में स्पेस है तो आप वहां पे storage geyser लगा सकते हैं, और अगर आपके दुकान में स्पेस नहीं है तो मैं रिकमेंड करूँ वहाँ पे आप Instant geyser लगाएं। और दोस्तों घर के लिए मैं कहूँगा कि आप storage geyser ही परचेस करें। दोस्तों तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है वाटर, यानी कि पानी। दोस्तों आपके घर में कैसा पानी आता है, कैसा वाटर होता है, सॉफ्ट वाटर आता है या हार्ड वाटर आता है? सॉफ्ट वाटर मतलब मीठा पानी, हार्ड वाटर मतलब काफ़ी टफ और नमकीन पानी। दोस्तों और एक बात और कि आप कैसे फ्लोर में रहते हैं, अगर आप अपार्टमेंट में रहते हैं और ऊंचे फ्लोर पर रहते हैं तो आपके यहाँ पानी का प्रेशर कैसा है, या फिर आपके घर में पानी का प्रेशर कैसा है। दोस्तों सॉफ्ट वाटर और हार्ड वाटर को मैं आगे चल के डिस्कस करूंगा। अभी मैं आपको बता दे रहा हूं कि दोस्तों अगर आप कोई भी गीज़र खरीदने जाए तो वहां पे मेरी रिकमेंडेशन रहेगी कि आप एट बार प्रेशर वाले गीज़र ही बाय करें। दोस्तों अब मैं आपको चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूं। इस पॉइंट में सबसे ज़्यादा आदमी कंफ्यूज होता है कि कितने लीटर का गीज़र बाय किया जाए। ये सबसे कंफ्यूजन भरा सवाल होता है। दोस्तों मैं आपको एक आइडियल पैरामीटर बताने जा रहा हूं। अगर आपके घर में दो मेंबर है, यानी आप कपल हैं, तो आपके लिए टेन लीटर का गीज़र सफिशियंट होगा।
अगर दोस्तों आपके घर में फोर मेंबर्स हैं तो आपके लिए 15 से 20 लीटर का गीज़र परफेक्ट होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपकी लार्ज फैमिली है, यानी कि मदर फादर इंक्लूडेड आपकी फैमिली है, तो आप अपने लिए 25 टू एबव लीटर का गीज़र बाय करें। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और बात आएगी, आपके यूजेस कितने हैं। नॉर्मली दोस्तों कुछ लोग होते हैं कि सिर्फ और सिर्फ बाथरूम में ही अपने गीज़र का कनेक्शन दिलवाते हैं, और कुछ लोग होते हैं कि बाथरूम के साथ साथ एक पाइपलाइन किचन में भी ले जाते हैं, उन्हें किचन में भी गर्म पानी की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों अगर आप भी ऐसे यूज़र में से हैं कि आपको किचन में भी अगर गर्म पानी की ज़रूरत है, तो प्लीज़ मैं आपको ये कहूँगा कि आप अपने लिए थोड़ा सा बढ़ के बड़ा वाला गीज़र ही बाय करें तो आपके लिए बेस्ट होगा। दोस्तों अब मैं आपको पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूं, जिसका नाम है बिल्ड क्वालिटी। दोस्तों इस पॉइंट को काफ़ी अच्छी तरह से समझिएगा। बिल्ड क्वालिटी में दोस्तों तीन ऑप्शंस होते हैं, आउटर बॉडी, इनर बॉडी और हीटिंग एलिमेंट्स। दोस्तों आउटर बॉडी का मतलब होता है आपके गीजर की आउटी बनावट। दोस्तों आपका गीजर बाथरूम में रहता है और बाथरूम में सबसे ज्यादा नमी होती है। दोस्तों अगर आपके गीजर का आउटर बॉडी किसी ऐसे मटेरियल से बना है जिसमें जंग लगने की चांसेस ज्यादा होती है, तो फिर आपका गीजर लॉन्ग लास्टिंग नहीं चलेगा। दोस्तों आज के समय में प्लास्टिक्स और मेटल्स की गीजर सबसे ज़्यादा बिकते हैं मार्केट में, क्योंकि वो काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, वो काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं, उसमें जंग लगने की चांसेस बहुत कम होती है। दोस्तों मैं पर्सनली रिकमेंड ये करूंगा कि प्लास्टिक वाले गीज़र ही और मेटल से बने आउटर बॉडी वाले गीज़र ही परचेस करें। बात करते हैं इनर बॉडी की। दोस्तों इनर बॉडी एक ऐसा पार्ट होता है गीज़र का जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, क्योंकि यहाँ पे आपका पानी स्टोर होता है। इनर टैंक आपका ऐसा होना चाहिए जिसकी एक बार पानी गर्म हो जाए तो वो बहुत देर तक उसमें गर्म पानी स्टोर रखने की क्षमता होनी चाहिए। दोस्तों पहले के ज़माने में जो इनर टैंक होते थे वो नॉर्मली थर्माकोल प्लास्टिक से बने होते थे, जो कि बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं चलते थे, उसमें पानी बहुत देर तक भी गर्म नहीं रहता था। लेकिन दोस्तों अब जो गीज़र में जो इनर टैंक आते हैं वो बने होते हैं मेटल्स की, पानी ज़्यादा देर तक गर्म रहता है। तो मेरी रिकमेंडेशन यही रही कि आप ग्लास कोटिंग एलिमेंट्स वाले ही इनर टैंक वाले गीज़र बाय करें, क्योंकि ये इनर टैंक लॉन्ग लास्टिंग होते हैं और इसमें पानी ज़्यादा देर तक गर्म रहता है। तो आप ग्लास कोटिंग एलिमेंट्स वाले ही इनर टैंक वाले गीज़र बाय करें तो बेस्ट होगा। दोस्तों तीसरा पॉइंट आता है हीटिंग एलिमेंट्स। दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है क्योंकि यही पानी को गर्म करता है। दोस्तों हीटिंग एलिमेंट्स सबसे बेस्ट होता है एनॉय रॉड की। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपके घर में सॉफ्ट वाटर आता है यानी कि मीठा पानी आता है तो आप कोई भी एलिमेंट्स लगा लेंगे तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। लेकिन अगर आपके घर में हार्ड वाटर आता है यानी कि हार्ड नमकीन पानी आता है तो आपके लिए एनोड रॉड ही लेना बेस्ट होगा। ये रॉड जो होते हैं वो हार्ड वाटर के कंपोनेंट को तोड़ के बहुत जल्दी उसको गर्म कर देते हैं। इसमें भी दो टाइप के एनोड रॉड आते हैं, एक होता है सिंपल एनोड रॉड और दूसरा होता है मैग्नीशियम कोटेड एनोड रॉड। तो दोस्तों मैं पर्सनली रिकमेंड ये करूंगा कि अगर आप जिस गीज़र को खरीद रहे हैं अगर उसमें मैग्नीशियम कोटेड एनोड रॉड है तो वो सबसे बेस्ट होगा, आप उसी को परचेज करें। दोस्तों जो छठा पॉइंट है वो ऑटो पावर कट। जी हाँ दोस्तों, जब हम गीज़र स्टार्ट कर देते हैं गर्म करने के लिए और फिर हम अपने काम में फंस जाते हैं, दोस्तों हम भूल जाते हैं कि हमने गीज़र को ऑन किया है और वहाँ पे टेम्परेचर जब पानी पूरी गर्म होकर टेम्परेचर रीच कर जाता है और उसमें अगर ऑटो कट की फैसिलिटी नहीं है तो यहाँ पे हमारे बिजली की खपत ज़्यादा होती है और गीज़र की लॉन्ग लास्टिंग भी नहीं होती है। दोस्तों यहाँ पे गीज़र ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए मैं कहूँगा कि आप जो भी गीज़र खरीदने जा रहे हैं उसमें ऑटो कट वाली फैसिलिटी ज़रूर होनी चाहिए। दोस्तों सातवां नंबर आपके स्टार रेटिंग और सर्विस एंड वारंटी से रिलेटेड है। दोस्तों आप कोई भी गीज़र खरीदने जाए एटलीस्ट उसकी स्टार रेटिंग ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा स्टार रेटिंग होगा बिजली की खपत उतनी ही कम होगी और आपके बिजली का बिल उतना ही कम आएगा। तो बात करते हैं सर्विस एंड वारंटी की। तो अगर गीज़र की वारंटी को देखा जाए तो आपको आउटर बॉडी पे वारंटी मिलता है, इनर टैंक पे वारंटी मिलता है, हीटिंग एलिमेंट पे वारंटी मिलता है। तो आप ये कोशिश कीजिए कि जिसमें सबसे ज़्यादा वारंटी मिल रहा है आप उस गीज़र को परचेज करें। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात और कहूँगा कि आप जिस भी कंपनी का गीज़र खरीद रहे हैं उस कंपनी की सर्विस आपके शहर में कैसी है ये भी एक बार ज़रूर चेक कर ले, क्योंकि अगर उस कंपनी की सर्विस आपके शहर में अच्छी नहीं होगी और आपके इनर टैंक या फिर हीटिंग एलिमेंट पर उसने वारंटी ज़्यादा दिन की दे रखी है और बाय the way वो ख़राब भी हो जाता है और अगर सर्विस अच्छी नहीं है तो आपको मजबूर होकर किसी प्राइवेट फर्म से आपको सर्विस लेनी पड़ती है, तो फिर उस वारंटी का कोई फ़ायदा नहीं होता है। इसीलिए दोस्तों जब कभी भी गीज़र खरीदने जाएँ तो सबसे पहले आपको उस कंपनी की शहर में सर्विस कैसी है इसको ज़रूर चेक करें और फिर बाद में आप वारंटी भी देखें कि आपके हीटिंग एलिमेंट पे वारंटी कितनी है, इनर टैंक पे वारंटी कितनी है और फिर आउटर बॉडी पे वारंटी कितनी है। दोस्तों अगर आप ये सातों पॉइंट अच्छे से समझ के कोई गीज़र परचेस करेंगे तो मैं 100% दावा के साथ कहता हूँ आप अपने बजट में एक बेस्ट गीज़र बाय कर लेंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक इसी तरह के नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।